हेलो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम Speed with Direction की बात करने वाले हैं। दोस्तों, स्पीड के बारे में आप ऑलरेडी काफी कुछ जानते हैं। क्या है स्पीड? बेसिकली एक ऐसी टर्म है, एक ऐसी चीज है जो कि हमें यह बता देती है कि पर यूनिट टाइम में किसी ऑब्जेक्ट ने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया है। जैसे कि अगर मैं सेकंड्स की बात करूं तो एक सेकंड में किसी ऑब्जेक्ट ने कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर लिया है, यह चीज हमें स्पीड से ही पता चलती है। तो दोस्तों, इतनी इंपॉर्टेंट चीज है ऑलरेडी, हमने इसके साथ डायरेक्शन को क्यों इंक्लूड करने का सोचा है, इस चीज को समझते हैं। देखिए दोस्तों, इमेजिन करो कि यहां पे एक स्कूल है। मुझे कहीं से इंफॉर्मेशन मिलती है कि जहां पर मैं खड़ा हूं यहां से अगर मैं दो किलोमीटर ट्रैवल करूंगा तो मेरा स्कूल आ जाएगा। साथ में मुझे कोई टाइम भी बता देता है कि मुझे हाफ एन आवर, आधे घंटे के लिए वॉक करना होगा, तभी जाके मैं स्कूल के पास तक पहुंच पाऊंगा। पर दोस्तों देखिए, यहां पे आपको डिस्टेंस भी मैंने आपको बता दिया, टाइम भी बता दिया। डिस्टेंस को टाइम से डिवाइड करके आपको यहां पे स्पीड भी मिल जाएगी। पर दोस्तों, ये डिस्टेंस और टाइम कौन सी डायरेक्शन में है, जो स्पीड है वो कौन सी डायरेक्शन में हमें जाना है, आपको सीधा जाना है, पीछे जाना है, लेफ्ट जाना है, राइट जाना है, ये चीज भी जानना जरूरी है। अगर दोस्तों आपको सिर्फ ये इंफॉर्मेशन हो कि दो किलोमीटर ट्रैवल करना है या फिर आधा घंटा ट्रैवल करना है, तो कौन सी डायरेक्शन में आप जाओगे, ये चीज डिसाइड करने के लिए डायरेक्शन का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसीलिए दोस्तों ये जो स्पीड है, आज के लेक्चर में हम इसको डायरेक्शन के साथ ज्वाइन करने वाले हैं। तो दोस्तों ये जो इंफॉर्मेशन गिवन थी, यहां पे देखिए टू किलोमीटर्स और आधा घंटा लगेगा। अगर स्पीड को कैलकुलेट करना भी चाहें तो क्या निकलेगी, आप कैलकुलेट करके देखना, सिंपली आपको फोर किलोमीटर्स पर आवर की स्पीड मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, सिंपल सी बात है। अब अगर डायरेक्शन की भी बात करें तो वो डायरेक्शन क्या होगा कि हम अभी यहां पर खड़े हैं, हमें राइट डायरेक्शन में जाना है, तो ये जो स्पीड है ये तो हमें पता ही थी, डिस्टेंस और टाइम तो हमें गिवन ही था। अब सिंपली हमने उसके साथ इस राइट डायरेक्शन को इंक्लूड कर दिया और इससे क्या हुआ दोस्तों, स्पीड और डायरेक्शन कंबाइंड हो गए और इसी कॉम्बिनेशन को हम कह देते हैं वेलोसिटी। मतलब कि स्पीड प्लस डायरेक्शन। जब इन दोनों चीजों को स्पेसिफाई किया जाता है तब हम कहते हैं कि हमारे पास वेलोसिटी आ चुकी है। I hope दोस्तों कि ये चीज आपको काफी अच्छे से समझ आ चुकी है। अब दोस्तों एक छोटा सा मैं आपका टेस्ट लेता हूं। मुझे बताइए कि अगर कोई पर्सन कहता है कि वेलोसिटी चेंज हो रही है तो उसका क्या मतलब है? क्या स्पीड चेंज हो रही है या डायरेक्शन? सोच के देखिए दोस्तों, अगर मुझे स्पीड चेंज करनी है, देखिए अगर मैं स्पीड चेंज करूंगा, पहले मैं स्लो चल रहा था फिर मैं तेज चला, तो अपने आप ही जो स्पीड है वो चेंज हो जाएगी, तो वेलोसिटी तो चेंज होगी क्योंकि वेलोसिटी में स्पीड को तो इंक्लूड किया ही जाता है। पर अगर मैं अपनी स्पीड को सेम रखूं पर मैं मुड़ जाऊं दोस्तों, अपनी डायरेक्शन चेंज कर लूं, तब भी क्या वेलोसिटी चेंज होगी? बिल्कुल हाँ दोस्तों, क्योंकि जो वेलोसिटी है उसमें स्पीड और डायरेक्शन दोनों है। अगर एक भी चीज चेंज हुई तो वेलोसिटी को भी चेंज होना ही पड़ेगा। तो चलिए ये चीज भी हमें समझ आ गई। अब दोस्तों इस वेलोसिटी के बारे में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उसको समझने के लिए मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूं। दोस्तों आज सुबह उठकर अपने घर से मैं रनिंग करने गया तो मैंने कुछ इस डायरेक्शन में, इस पाथ पर मैंने रनिंग करी। दोस्तों घर से चला और फाइनली मैं यहां तक पहुंच गया।
यहां पे पहुंचने के बाद मेरा अपनी स्पीड कैलकुलेट करने का मन था। कैसे कैलकुलेट करूं? हमें पता है कि speed is equal to distance divided by time, कि पर यूनिट टाइम में मैंने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया। तो मुझे क्या करना होगा? सिंपली दोस्तों जो भी ये पूरा पाथ है इसका डिस्टेंस कैलकुलेट करना होगा और यहां तक पहुंचने में मुझे जितना भी टाइम लगा उसको यूज करना होगा और डिस्टेंस को टाइम से डिवाइड करके मेरे पास यहां पे अपनी स्पीड आ जाएगी। बिल्कुल सही बात है। पर दोस्तों आज के लेक्चर में Speed with Direction को हमने स्टडी किया है। यहां पे डायरेक्शन क्या होगी दोस्तों? पहले देखो मैं सीधा गया ऊपर, फिर ये कर्व आया और फिर मैं नीचे आया। अब दोस्तों इसका क्या किया जाए? अब मैं क्या बताऊं यहां पे डायरेक्शन? तो स्टूडेंट्स देखिए बहुत ही आसान चीज है। जब भी हम डायरेक्शन को हमें एनालाइज करना होता है तब हम अपनी फाइनल पोजीशन और जो इनिशियल पोजीशन है, मतलब कि जहां पर हम फाइनली पहुंच गए और जहां से हमने शुरुआत करी थी, हम इन दो चीजों को यूज करते हैं और इसके बीच की जो डायरेक्ट हमारी डायरेक्शन है वो होगी हमारी ट्रू डायरेक्शन। मतलब कि दोस्तों फाइनल पोजीशन और इनिशियल पोजीशन से ही हमें अपनी ट्रू डायरेक्शन मिलती है। जो वेलोसिटी है, वेलोसिटी के लिए हम दोस्तों ये पूरा डिस्टेंस यूज नहीं करेंगे। ये जो हमारा कंप्लीट हमने स्टार्टिंग से फाइनल पोजीशन तक जो हमने ये लाइन ड्रॉ करी है दोस्तों, इससे हमें अपना डिस्टेंस मिलेगा। तो यानी कि दोस्तों ये फाइनल पोजीशन और इनिशियल पोजीशन का डिफरेंस हमें डिस्टेंस के तरीके से यूज करना है। और ऐसे डिस्टेंस को क्या कहा जाता है? हमने स्टडी किया था, डिस्प्लेसमेंट कहा जाता है। यानी कि difference between final position and initial position वो होगा हमारा डिस्प्लेसमेंट। तो दोस्तों velocity is not equal to distance divided by time, नहीं, velocity is equal to displacement divided by time और साथ में हमारी ये डायरेक्शन। तो आई होप दोस्तों कि आज के लेक्चर से आपको समझ आ गया है कि यहाँ पे Speed with Direction का एग्जैक्टली मीनिंग क्या है। जरूरी नहीं है दोस्तों कि हमेशा जो स्पीड है वो वेलोसिटी वाली स्पीड के इक्वल होगी, नहीं दोस्तों, जैसे कि हमने इसमें देखा कि जो हमारी स्पीड है उसमें मैं पूरा डिस्टेंस यूज करूंगा, पर वेलोसिटी कैलकुलेट करने के लिए सिर्फ इनिशियल और फाइनल पोजीशन का बीच का जो डिफरेंस है वो वाली डिस्प्लेसमेंट यूज की जाएगी और उसी डायरेक्शन को भी यूज किया जाएगा। तो चलिए Speed with Direction का कॉन्सेप्ट हमें समझ आ चुका है। अब इसको दोस्तों और सही तरीके से समझने के लिए जरूरी है कि हम कुछ एग्जाम्पल्स को सॉल्व करें। तो फिर चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में, जिसके अंदर हम एग्जाम्पल 8.2 को सॉल्व करेंगे। See you in the next lecture.
I am sure students आपको ये लेक्चर बहुत ही पसंद आया होगा। तो अगर आप अपने हर कंसेप्ट को इतने ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग तरीके से क्लियर करना चाहते हैं तो डाउनलोड कीजिए हमारी PuStack app, जहां पर आपके लिए और भी बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, जैसे कि sample papers, back exercise solutions, written answers and much more. So what are you waiting for? Download the app now.